गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। जैसा आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आज हम पढ़ेंगे मेघालय के बारे में, जो कि एक आपका मुख्तसर मजमून है है ना। तो देखिए, जब हम इसे पढ़ते हैं तो हमें ये जानना ज़रूरी है कि मुख्तसर मजमून कहते किसे हैं, ठीक है। तो पहले हम ये जानेंगे कि मुख्तसर मजमून किसे कहते हैं, फिर हम मेघालय को समरी पढ़ेंगे मेघालय की, ठीक है, क्योंकि ये पूरा मजमून पढ़ने के लिए हमारे पास टाइम नहीं है, तो इसकी समरी पढ़ेंगे। इसके अलावा क्वेश्चन Answers को देखेंगे, जो भी आपका बुक वर्क है उसे अच्छे से डिस्कस करेंगे, लिख के देखेंगे और उसके बाद वीडियो को फिनिश करेंगे, ठीक है। तो मैं कोशिश ये करूँगी कि बेटा आप लोगों को रोज़ एक वीडियो मिल जाए। बाकी आप लोग का काम ये है, आप लोग की जिम्मेदारी ये है कि आप लोग वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि एग्ज़ाम तक उन लोगों का भी सिलेबस कंप्लीट हो सके, ठीक है। तो चलिए इसे शुरू करते हैं। देखिए बेटा, हम लोग मुख्तसर मजमून को इसलिए पढ़ेंगे क्योंकि पेपर में आपके क्वेश्चन बन जाता है कि भाई मुख्तसर मजमून क्या है, है ना। तो चलिए इसे पढ़ते हैं। यहाँ लिखा है, उर्दू में मुख्तसर मजमून निगारी का आगाज़ सर सैयद से होता है। मुख्तसर मतलब क्या होता है बेटा? छोटा, है ना। और मजमून मतलब कोई भी ऐसे वगैरह, ठीक है। तो कोई हम जब छोटा ऐसे लिखते हैं तो उसका आगाज़ किसने किया है? सर सैयद अहमद ख़ान ने किया है। उन्होंने इस सिन्फ़ को समाज की इसलाह के एक वसीले के तौर पर इस्तेमाल किया है। यानी वो मुख्तसर मजमून इसलिए लिखते थे ताकि वो समाज की इसलाह कर सकें, है ना। समाज में, माशरे में जो बुराइयां फैली हुई हैं या हम कह सकते हैं जो कमज़ोरियां हैं समाज की, उसको दूर किया जा सके, है ना, उसकी इसलाह की जा सके। इसके बाद मजमून निगारी भी एक सिन्फ़ की हैसियत से राइज हो गई, यानी उन्होंने इसकी इब्तिदा की, है ना, इसका आगाज़ किया और उसके बाद बाकायदा तौर पर इसको भी एक सिन्फ़ की हैसियत मिल गई। वरना तो पहले दास्तान, नॉवेल, अफसाने, है ना, यही चीज़ें इंपॉर्टेंट हुआ करती थी, लेकिन अब सर सैयद के बाद मजमून को भी एक सिन्फ़ की हैसियत मिल गई। समाजी मौज़ूआत के अलावा इल्मी, अदबी, फ़लसफ़ियाना, है ना, साइंसी, सवानी और दीगर मौज़ूआत पर भी मज़ामीन लिखे गए। यानी सिर्फ समाज की ही इसलाह के लिए मजमून नहीं लिखे गए, इसके अलावा भी बहुत सारे और टॉपिक्स जैसे इल्मी, अदबी, है ना, इन सब के ऊपर भी मजमून लिखे गए। हाली, शिबली, मोहम्मद हुसैन आज़ाद, नज़ीर अहमद, मीर नासिर अली, नियाज़ फ़तेहपुरी, रशीद अहमद सिद्दीकी, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग, अबुल कलाम आज़ाद, ख्वाजा ग़ुलाम सैयुद्दीन वगैरह उर्दू के अहम मजमून निगारों में शुमार होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ आपके अहम मजमून निगारों के नाम दिए गए हैं, आप पढ़ लीजिएगा।
आगे लिखते हैं मुख्तसर मजमून की एक शक्ल इंशाइया कहलाती है, यानी मुख्तसर मजमून से ही एक हम कह सकते हैं पॉइंट निकला जिसे हमने क्या कहा, इंशाइया कहा, ठीक है। इंशाइया और मजमून में कोई ख़ास फ़र्क नहीं, लेकिन आम तौर पर इंशाइया में मज़ाह और तंज़ या खुश मिजाजी का रंग होता है, ठीक है। यानी इसमें जनरली हम कुछ ऐसे टॉपिक को अपना मौजू बनाते हैं जिस पे हम तंज़ कर सके, यानी हंसी मजाक कर सके, है ना, तो इसको हम बनाते हैं। लेकिन जबकि जो मजमून है वो डायरेक्ट होता है, उसमें कोई हंसी मजाक इस तरह की बात नहीं होती है, ठीक है। इंशाइया निगार अक्सर बातें अपने हवाले से या अक्सर अपनी ही बारे में बयान करता है, यानी कि जब इंशाइया निगारी की हम बात करते हैं तो उसमें ऐसा लगता है कि जो इंशाइया निगार है वो अपने ऊपर ही बात करेगा, है ना, कि मैंने ऐसा किया, मैंने ऐसा देखा, ठीक। तो बहुत सारे आपके इंशाइया हैं, अगर आप लोग पढ़ना चाहें तो उन्हें पढ़ सकते हैं, तो आपको ये चीज़ें पता चलेंगी। तो आज हम पढ़ेंगे किसके बारे में, मेघालय के बारे में। तो मेघालय को पढ़ने से पहले हम उसके मुश्किल सवाल जवाब देख लेते हैं, सॉरी मुश्किल अल्फाज देखते हैं, ठीक है। आ, तो देखिए यहाँ लिखे है लफ्ज़ मायने में आबशार। आबशार मतलब क्या होता है, झरना, ठीक है, वाटरफॉल। यहाँ क्या लिखा है, फ़तेहमंद। फ़तेहमंद मतलब क्या होता है, जीता हुआ, जो चीज़ जीत जाए, ठीक है। अब यहाँ क्या लिखा है, मिल्कियत। मिल्कियत मतलब क्या होता है, जायदाद, जो माँ बाप से हमें मिलती है उसे मिल्कियत कहते हैं कि ये तो मेरी जायदाद है, है ना। अगला देखिए यह लिखा हुआ है कबीला। कबीला मतलब होता है गिरोह, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपका क्या लिखा हुआ है, नफूस। नफूस मतलब क्या होता है, नफ्स की जमा, है ना। आगे देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, वस्ती। वस्ती मतलब दरमियानी, बीच का, ठीक है। यहाँ क्या लिखा हुआ है, दावत नज़ारा, यानी कि देखने की दावत, ठीक है। यहाँ देखिए क्या लिखा है, मरतूब। मरतूब मतलब क्या होता है, नम या थोड़ा सा गीला। आगे देखिए क्या लिखा है, काबिल दीद। काबिल दीद मतलब होता है जो चीज़ देखने के लायक हो, ठीक है। अब यहाँ लिखा है आपका दिलदारा। दिलदारा मतलब क्या होता है, कोई शौकीन, ठीक। आगे क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, सुरूद। सुरूद मतलब क्या होता है, नगमा, गीत, राग, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, दफातर। दफातर मतलब क्या होता है, दफ्तर की जमा, यानी कि ऑफिस, ओके। चलिए अब यहाँ पे और थोड़े से लिखे हुए हैं, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है पीरो। पीरो मतलब होता है मानने वाला, और फलाह और बहबूद मतलब होता है भलाई या बेहतरी के काम, ठीक है। अब अगर हम बात करें तो अब हम पढ़ेंगे सबक का खुलासा कि ये सबक का खुलासा क्या हमसे कहता है, ठीक है। पूरे सबक को, पूरे मजमून को पढ़ने के लिए हमारे पास टाइम नहीं है, इसलिए जल्दी से हम लोग इसको शॉर्ट नोट में पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि ये हमसे क्या कहना चाह रहा है। मेघालय हिंदुस्तान का एक खूबसूरत सूबा है। 2 अप्रैल 1970 में उसे असम के जुनूबी हिस्से गारो खासी और जैंतिया पर्वतों के इलाकों से अलग करके तश्कील दिया गया, ठीक है। यानी अब क्या बताना चाह रहे हैं कि मेघालय जो है ये एक बहुत खूबसूरत सूबा है, हिंदुस्तान के अंदर है ये, और 1970 में इसे असम के जुनूबी हिस्से से अलग कर दिया गया था। जुनूबी हिस्सा कौन सा, गारो खासी और जैंतिया, है ना। ये पर्वतों लिखा है, ये पर्वत है, है ना, ये मिसप्रिंट है, ठीक है बेटा। पर्वतों के इलाके से इन्हें क्या कर दिया गया था, अलग तश्कील दे दिया गया था, ठीक है। तश्कील मतलब बना देना।
लिखते हैं, इसमें ऊंचे नीचे खूबसूरत पहाड़ी सिलसिले, गहरी खाइयाँ और खाइयों के दरमियान बल खाती हुई नदियाँ, पहाड़ों की चोटियों से गिरते हुए आबशार बहुत खूबसूरत मालूम होते हैं। ठीक है, अब यहाँ देखिए फितरती हम कहते हैं जो फितरत की मंजर कशी है वो पूरी कर दी गई है कि भाई किस तरह से ऊँची ऊँची पहाड़ियाँ हैं। ज़ाहिर सी बात है जब ऐसे करके पहाड़ी होंगी दो तो उनके बीच में जो ये हिस्सा है ये खाई भी कहलाएगी, है ना। खाई होगी तो खाई में बहती हुई नदियाँ होंगी, क्योंकि पर्वत से जब नदियाँ गिरती हैं तो खाई में बहती हुई जाती हैं, ठीक है। और पहाड़ों की चोटियों से जो गिर रही होती हैं नदियाँ, उस वक्त वो क्या होती हैं, वो झरना बनती हैं, है ना। तो आबशार का मतलब अभी आप पढ़ के आए कि झरना होता है, तो मतलब ये कि ये बहुत खूबसूरत जगह है। ज़ाहिर सी बात है हम लोग भी वेकेशंस में कहाँ जाना चाहते हैं। अगर मैं आपसे पूछूँ चलिए हम लोग कहीं घूमने चलते हैं, समर वेकेशन है या विंटर वेकेशन है, तो आप भी यही कहेंगे मैम हम लोग कोई हिल स्टेशन चलते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे कुदरती मनाजिर बहुत नज़र आते हैं, है ना, और एक खूबसूरत माहौल होता है। तो लिखते हैं सयाहों को इन फितरत फितरी मनाजिर का नज़ारा करने के लिए दावत देते हैं, है ना। इतना खूबसूरत है कि वो आपको बुलाते हैं कि आइए आप हमें देखिए आके, ठीक है। लिखते हैं इसकी आबादी तकरीबन 10 लाख और रकबा बाईस हज़ार पाँच सौ मुरब्बा किलोमीटर है। यानी अब इसका एरिया यानी क्षेत्रफल और उसमें रहने वाले लोग यानी उसकी पॉपुलेशन, दोनों चीज़ें आपको बता दी गई हैं। क्योंकि बेटा आपके एमसीक्यू क्वेश्चंस भी आते हैं ना, तो ये जो मेन मेन पॉइंट होते हैं इनसे भी क्वेश्चन बन सकता है। अब जैसे यहाँ लिखा है ना, ये शोभा बादलों से ढका होने की वजह से मेघालय कहलाता है ना। मेघालय का मीनिंग भी पूछा जा सकता है कि भाई मेघालय को मेघालय क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये बादलों से ढका हुआ है, है ना। और मेघालय का क्या मतलब है, बादलों का घर, ठीक है। तो दोनों चीज़ें याद रखिएगा। छः हज़ार पाँच सौ फीट शिलोंग पीक यहाँ की सबसे ऊंची पहाड़ी इलाका है। यानी कि अब यहाँ पे शिलोंग जो है पीक, पीक मतलब क्या, चोटी, इंग्लिश का ही लफ्ज़ यहाँ यूज़ कर दिया गया है, ठीक है। ये क्या है, ये सबसे ऊंचा इलाका है, ठीक है, पहाड़ी इलाका है। और ब्रह्मपुत्र नदी, जो ब्रह्मपुत्र की नदी है वो यहाँ की सबसे बड़ी नदी है, ठीक है। अब लिखते हैं मेघालय की राजधानी शिलोंग का नाम एक देवता के नाम पर रखा गया है। तो अब देखिए यहाँ लिखा है ना शिलोंग, तो शिलोंग जो है वो वहाँ पे कोई देवता रहे होंगे उनके नाम पे नाम रखा गया। अब क्यों रखा गया, चलिए आगे देखते भी हैं। इसमें लिखते हैं ये शहर कदीम और जदीद तहजीब का मिला जुला नमूना है। यानी ये शहर जो है इसमें कदीम यानी पुराने ज़माने की तहजीब भी मिलती है और जदीद, जदीद मतलब नई मॉडर्न, मॉडर्न तहजीब भी हमें देखने को मिलती है। तो ये दोनों का क्या है, मिक्सचर है, ठीक है। यहाँ के कुछ बाशिंदे बड़ी इमारतों में रहते हैं तो कुछ घास फूस की झोपड़ी बनाकर रहते हैं। तो देखिए यहाँ अब आपको बताने की कोशिश की जा रही है कि हमने ये क्यों कहा कि ये जदीद और कदीम का मिक्सचर है। तो कहते हैं क्योंकि यहाँ पे कुछ बाशिंदे, बाशिंदे मतलब रहने वाले लोग, है ना। तो जो कुछ वहाँ के लोग हैं कुछ बड़ी बड़ी इमारतों में रहते हैं तो कुछ बिल्कुल घास फूस की झोपड़ी बना के रहते हैं। कोई अंग्रेज़ी लिबास पहनता है तो कोई आदिवासियों की तरह रंगीन और ढीले ढाले कपड़े पहनते हैं, है ना।
तो कुछ लोग तो मॉडर्न हैं तो वो भाई बहुत अच्छे अच्छे कपड़े पहनते हैं, कुछ मॉडर्न नहीं है जो कदीम है वो आज भी ढीले ढाले रंग बिरंगे कपड़े पहनते हैं। यहाँ के लोग क्रिकेट, पोलो, गोल्फ बहुत दिलचस्पी से खेलते हैं। अब आपका क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि बताइए मेघालय में कौन-कौन से खेल खेले जाते हैं। हफ्ते के दिन घोड़ों की रेस होती है। अब आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि बताइए मेघालय में घोड़ों की जो रेस है वो किस दिन होती है, तो आपको बताना है कि हफ्ते के दिन होती है, राइट। आगे लिखा है मेघालय के मशहूर बोट-, बोटानिकल पार्क में हर किस्म के पौधे लगाए गए हैं, ठीक है, यानी यहाँ पे एक बोटानिकल पार्क भी है जिसमें हर तरह के पौधे आपको मिल जाएंगे, ठीक। आगे लिखते हैं इसी पार्क के करीब घोड़े की नाल जैसी वार्डलिंग झील है, यानी इसके ही पास में एक झील भी है, ठीक है। आगे देखिए लिखते हैं मेघालय में गारो और खासी नाम के कबीले आबाद हैं, यानी मेघालय में दो तरह के कबीले रहते हैं, एक का नाम है गारो और दूसरा का क्या नाम है खासी, ठीक है। यहाँ के लोगों के चेहरे गोल, सर चपटा, चौड़ी पेशानी, ठीक है। अब यहाँ लिखा है चौड़ी नाक, चेहरे की हड्डियाँ उभरी हुई, छोटी छोटी आंखें और रंग पीला होता है। अब वहाँ के जो लोग होते हैं, वहाँ के जो रहने वाले लोग हैं, वो कैसे दिखते हैं, है ना, उनका जर्नल स्ट्रक्चर क्या है, ये आपको यहाँ बताया गया है। आगे लिखते हैं ज़्यादातर लोग कदीम रस्म और रवाज और ईसाई मज़हब के मानने वाले हैं, यानी वहाँ ज़्यादातर जो लोग हैं वो ईसाई मज़हब को मानते हैं और कदीम रस्म व रवाज को फॉलो करते हैं, ठीक है, यानी वो अभी तक बहुत ज़्यादा डेवलप या मॉडर्न नहीं हुए हैं, ठीक है। मेघालय में औरतों को ख़ास मुकाम हासिल है। घर की मालकिन होने के साथ साथ बाज़ार में सामान की ख़रीद और फ़रोख्त का काम भी औरतों के ज़िम्मे है। तो ये बात बता रहे हैं कि भाई मेघालय में औरतों को ना एक अलग ही इम्पोर्टेंस दी गई है कि वो घर की मालकिन तो हैं ही, इसके अलावा बाज़ार में जाके ख़रीदना, फ़रोख्त करना यानी बेचना, इसका काम भी औरतों की ज़िम्मेदारी ही है। मर्द सिर्फ उसका मददगार होता है, यानी सारे फैसले लेना, सब कुछ करना औरत के हाथ में है। बस जो मर्द होंगे, जो हस्बैंड होंगे या जो घर के आदमी होंगे, वो उनकी हेल्प करेंगे, ठीक है। औरत के मरने के बाद जायदाद सबसे छोटी लड़की को दी जाती है, यानी अगर माँ मर जाएगी तो माँ के मरने के बाद जो जायदाद है वो सबसे छोटी लड़की को दी जाएगी, वहाँ पे लड़कों को नहीं दिया जाता कुछ, ठीक है। यहाँ एक कहावत आम है कि वहाँ पे एक कहावत भी कही जाती है, क्या कहावत है वहाँ पे? कौम औरत से ही पैदा हुई है। ये बिल्कुल ठीक बात है, है ना। जितनी भी नस्लें बढ़ती हैं, वो जो कौम है वो कब बढ़ेगी? जब भाई उस कौम में बच्चे होंगे, और बच्चे कहाँ से आ रहे हैं? माँ से आ रहे हैं, है ना। तो वो एक कहावत बोलते हैं कि भाई हमारी जो देवी है, जो जिसको पूजना चाहिए, वो कौन है? वो औरत है, है ना। अगर औरत नहीं है तो कौम या नस्ल आगे नहीं बढ़ सकती, ठीक है। जबकि मैं इस पर बहस नहीं करना चाहूँगी क्योंकि भाई अल्लाह पाक ने जो भी चीज़ इस दुनिया में बनाई है वो उसका सबका अपना अपना इंपॉर्टेंस है, है ना। अगर आदमी नहीं है तो भी नहीं हो सकता कुछ, अगर औरत नहीं है तो भी कुछ नहीं हो सकता है ना। दोनों से मिलके अल्लाह पाक ने दुनिया बनाई है, लेकिन वहाँ के लोग ये मानते हैं कि जो कौम है वो औरत से ही पैदा हुई है, ठीक है। आगे देखिए क्या लिखते हैं, मेघालय के एक कबीले का दस्तूर है कि शादी से पहले ख्वाहिशमंद लड़के लड़के नौ शादी से पहले ख्वाहिशमंद लड़के नोक पाइथे नाम के बड़े मकान में रहते हैं। अच्छा यहाँ पे अब आपको बता रहे हैं कि वहाँ की शादी का भी कुछ दस्तूर है, कुछ नियम है। क्या नियम है? तो वहाँ पे कोई नोक पाइथे करके घर होता होगा, उसमें वहाँ पे लड़के रहते हैं। जो लड़का ऐसा है जो शादी करना चाह रहा है तो वो उस घर में जाके रहेगा, ठीक है। और लड़की के घर जमा होकर अपनी बहादुरी के कारनामे बयान करते हैं, यानी बताते हैं कि मैं कितना बहादुर हूँ, मैंने क्या क्या किया है, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, लड़के का इंतखाब, यानी इंतखाब मतलब चुनना, है ना। तो लिखते हैं होने के होने तक ये सिलसिला जारी रहता है। इसके बाद अंगूठी पहनाने की रस्म अदा की जाती है और फिर रस्म और रिवाज के मुताबिक दोनों की शादी कर दी जाती है। यानी अगर कोई लड़का ऐसा है जिसने अपनी बहादुरी के किस्से बयान करे और कोई लड़की को उसकी बहादुरी के किस्से पसंद आ गए कि हाँ भाई मम्मा मुझे ये लड़का पसंद है लाइक, ठीक है, तो फिर वहाँ पे क्या होता है कि उसे अंगूठी पहना के शादी कर दी जाती है। और अगर ऐसा नहीं होता कि भाई उस लड़के को कोई पसंद ही नहीं कर रहा है तो वो लड़का तब तक अपनी बहादुरी के किस्से बताता रहेगा, है ना, और नए नए कारनामे करता रहेगा जब तक उसे कोई लड़की पसंद ना कर ले, ठीक है। अच्छा, दूसरा तरीका भी बता रहे हैं कि दूसरा तरीका ये है कि लड़के के घर वालों को लड़के का पैगाम दिया जाता है, ठीक है। लड़के के घर वालों को ही लड़के का पैगाम दिया जाता है कि भाई हमें आपका लड़का पसंद है और हम उससे शादी करना चाहते हैं। घर वालों की रजामंदी, घर वालों की जब रजामंदी हो जाती है, यानी जब घर वालों की रजामंदी हो जाती है तो उस पर अच्छा शगुन देखकर लड़की लड़की का जो मामू है, है ना, लड़के का हाथ पकड़कर पुजारी के सामने कर देता है, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि लड़की वाले शादी के लिए रजामंद हैं, यानी वो राज़ी हैं कि हाँ ठीक है मुझे शादी करनी है। इसके बाद तीन मछलियों के फर्श पर शराब डालकर शादी कर दी जाती है, ठीक है। सबका अपना अपना कल्चर है, है ना, सबका अपना अपना एरिया है, जैसा एरिया है वैसे वहाँ का कल्चर है, तो हम इस पर कुछ नहीं कह सकते। लेकिन हाँ, अब देखिए हमें नई चीज़ें पता चल रही हैं कि इससे पहले भाई हम ये कल्चर नहीं जानते थे, राइट। तो ये एक अच्छा कल्चर है। आगे देखिए क्या कहते हैं, मेघालय के लोग शिकार और निशानेबाजी के शौकीन होते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन भी बन सकता है कि बताइए मेघालय के लोग किस चीज़ के शौकीन होते हैं, तो आपको पता चला कि वहाँ के लोग शिकार करते हैं और निशानेबाजी करते हैं। निशानेबाजी के मुकाबले के लिए एक जज और कुछ पंच मुकर्रर किए जाते हैं जिनका फ़ैसला सबको मानना होता है। यानी जैसे अपने क्रिकेट में एम्पायर वगैरह होते हैं और सब उनके फ़ैसले को मानते हैं, ऐसे वहाँ पे भी कुछ जज और पंच को मुकर्रर किया जाता है जिनका फ़ैसला सबको मानना होता है, ठीक है। चावल, गोश्त, मछली, आलू, साबुत दाने के दरख्त के गूदे का आटा।
आटा यहाँ के लोगों की ख़ास ग़िज़ा है, यानी वहाँ के लोग ज़्यादातर क्या खाते हैं, या तो चावल खाएंगे या गोश्त खाएंगे, मछली या आलू खाएंगे, है ना, फिर या फिर साबुत दाने के जो दरख्त होते हैं, दरख्त के अंदर जो गूदा निकलता है ना, उसका आटा बनाते हैं और वही ये लोग खाते हैं, ठीक है। अब लिखते हैं गैर ईसाई जो खासी बाशिंदे हैं, है ना, बाशिंदे हैं, दूध और इसकी अपनी बनी चीज़ें नहीं खाते, ठीक है। तो कहते हैं वो लोग दूध और इससे बनी हुई चीज़ें नहीं खाते हैं। कौन? खासी के बाशिंदे जो हैं, है ना, गारों के खा लेते होंगे, खासी वाले लोग नहीं खाते होंगे, ठीक है। आगे लिखते हैं पूरे सूबे में छालियाँ शौक़ से खाई जाती है। छालियाँ मतलब डली सुपारी, ठीक है। आगे लिखते हैं दुनिया का सबसे ज़्यादा बारिश वाला इलाका भी यही है ना, चेरापूंजी इसी इलाके में है। यहाँ की आबो हवा मरतूब होने की वजह से मलेरिया, हैज़ा और पेचिश की वबा आम है, ठीक है। तो यहाँ का थोड़ा जो आबो हवा है वो अच्छी नहीं है, जिसकी वजह से मतलब थोड़ी गंदी आबो हवा है, जिसकी वजह से यहाँ पे मलेरिया, हैज़ा और पेचिश यानी पेट की बीमारियाँ जो हैं वो आम रहती हैं, है ना। वबा मतलब बीमारी। आगे देखिए लिखते हैं गारो कबीले को आचक आचक भी कहते हैं, ना, यानी गारो कबीला जो है उसको आचक के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ कपास की पैदावार होने की वजह से लोग अपने कपड़े ख़ुद बुनते और रंगते हैं, यानी कि यहाँ पे कपास होता है, है ना, इसी वजह से यहाँ के लोग अपने कपड़े ख़ुद ही बनाते हैं और उसमें ख़ुद ही कलर करते हैं। मुसाफिरों के ठहरने और हर किस्म की सहूलियत फ़राहम करने के लिए दो गांव के दरमियान एक सराय है ना, सराय का मतलब होता है जहाँ पे जो मुसाफिर है वो रुकते हैं, है ना, लेकिन वो लोग सराय को एक नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं? तो देखिए लिखा है जिसे आलदा कहते हैं, होती है, यानी दो गांव, एक गांव ये है, एक गांव ये है, तो अब कोई मुसाफिर इधर आए या इधर आए तो रास्ते में रात वगैरह हो जाए तो यहाँ पे बीच में आलदा होता है जिसमें वो रेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए लिखा है चावल, मक्का, जवार, आलू, है ना, अरवी, संतरे, लीची, केले, लीमू और तरबूज यहाँ की आम पैदावार है, यानी इतनी चीज़ें यहाँ पे पैदा होती हैं। यहाँ के खेत सीढ़ी नुमा होते हैं, यानी यहाँ पे खेत क्योंकि पहाड़ है तो आपने हिस्ट्री सॉरी हिस्ट्री कह रही हूँ, ज्योग्राफी में आप लोग ने पढ़ा ही होगा कि जहाँ पे पहाड़ होते हैं वहाँ पे सीढ़ी नुमा खेती की जाती है, ठीक है। और ज़मीन किसी की मिल्कियत नहीं होती, यानी कि वहाँ की जो ज़मीन है उसका कोई मालिक नहीं होता है, ठीक है। आगे लिखते हैं मेघालय में खासों आपको बता रहे हैं कि अब यहाँ पे जो हिस्ट्री हिस्टोरिकल चीज़ें हैं वो क्या है। तो देखिए लिखा है खासियों के स्मारक है, ठीक है, और स्त्री छतरियाँ, किलों के खंडरात, पत्थरों के मुजस्समे काबिल दीद हैं, यानी देखने के काबिल हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ आबशार के नाम आपको दिए गए हैं, देखिए ईगल स्वीट, एलिफेंट और मौसमाई यहाँ के मशहूर आबशार हैं। यहाँ की बे बेशुमार नदियाँ और आबशार ने सूबे की खूबसूरती खूबसूरती में चार चाँद लगा दिए। खूबसूरती होना चाहिए, है ना? खूबसूरती में चार चाँद लगा दिए, ये मुहावरा होता है, यानी उसकी खूबसूरती में इजाफ़ा कर दिया कि मतलब वो पहले से ही बहुत खूबसूरत है और यहाँ पे जो नदियाँ हैं और जो झरने हैं वो इसकी खूबसूरती में और इजाफ़ा कर रहे हैं। यहाँ असामी बो ज़बान बोली जाती है, यानी यहाँ के लोग कैसे, कौन सी ज़बान बोलते हैं? असामी बोलते हैं, ठीक है? यहाँ की दो तिहाई आबादी तालीम याफ्ता है, यानी यहाँ की जो दो तिहाई आबादी है, यानी अगर पूरी आबादी को हम तीन हिस्सों में बांटते हैं तो उसमें दो तिहाई आबादी जो है वो तालीम याफ्ता है, ठीक है। दूसरे सूबों की तरह यहाँ भी स्कूल, कॉलेज, अस्पताल वगैरह कायम किए गए हैं। हुकूमत भी इस सूबे की तरक्की और ख़ुशहाली के लिए कोशान है, यानी कि अब कहते हैं कि भाई वो भी जो हुकूमत है, यानी जो हमारी सरकार है, गवर्नमेंट है, तो वो भी इसकी तरक्की और इसकी खूबसूरती और इसको अच्छा बनाने के लिए लगी हुई है कि किसी सूरत से वो भी इस इलाके को अच्छा कर पाएँ, राइट। चलिए, तो ये था हमारा चैप्टर जिसमें हमने मेघालय सूबे के बारे में पढ़ा, ठीक है। ये एक हमारा मजमून था, मुख्तसर मजमून, तो हमने मुख्तसर मजमून के बारे में भी पढ़ा कि किसको कहा जाता है। अब हम इसके सवाल जवाब देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे पहला सवाल है, मेघालय सूबे सूबा जो है वो किस तारीख़ में तश्कील दिया गया था, यानी किस तारीख़ में वो बटा था, अलग हुआ था। तो आपको पता है कब हुआ था, 1970 में, ठीक है। कहाँ से हुआ था? जनूबी हिस्से से, गारो खासी जयंतिया से, ठीक है। अगला सवाल देखिए यहाँ लिखा हुआ है, मेघालय को खूबसूरत सूबा क्यों कहा गया है? तो क्यों कहा गया है? क्योंकि यहाँ पे ऊंचे नीचे पहाड़ हैं, है ना, खाइयाँ हैं और उसके बाद बीच बीच में जो है नदियाँ हैं, ठीक है, और झरने हैं। ये सारी चीज़ों की वजह से इसे खूबसूरत सूबा कहा गया है। देखिए मैं आंसर अपने आप से आपको डिस्क्राइब कर रही हूँ, बाकी आप वीडियो को पॉज करके आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। इस वीडियो को आप सेव भी कर सकते हैं और कॉपी पे आंसर्स को नोट डाउन भी कर सकते हैं कि आपको दोबारा देखने की ज़रूरत ना पड़े। लेकिन देखिए मैं आपके लिए बहुत मेहनत से बना रही हूँ, ठीक है। आ, तो मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कह लीजिए, या एज अ टीचर मैं आपको ऑर्डर दे रही हूँ, आप कह लीजिए कि भाई ये चीज़ें आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी पढ़ सकें, है ना, क्योंकि ट्वेल्थ है बेटा और बोर्ड बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो उर्दू अगर आप पढ़ लें तो इससे आपकी परसेंटेज बन भी सकती है, ठीक है ना। आ, बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं जिसमें हमारे नंबर कट जाते हैं, बट उर्दू एक ऐसा सब्जेक्ट है अगर आप इसमें लिख के आते हैं तो आपको नंबर पूरे मिलते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप मेरी बात को मानेंगे, मेरी रिक्वेस्ट को सुनेंगे और अगर ऑर्डर है समझते हैं तो उसे पूरा करेंगे, राइट। चलिए तो अगला सवाल देख लेते हैं। देखिए यहाँ लिखा है, इस सूबे का नाम मेघालय क्यों रखा गया है? तो आपको पता है कि ये क्या है, ये पूरा बादलों से घिरा रहता है, इसलिए इसका नाम मेघालय यानी बादलों का घर रखा गया है। आगे देखिए, क्योंकि हिंदी में मेघ, मेघ क्या होता है, मेघ आए, मेघ मतलब बादल, है ना, और हिंदी में ही आलय, आलय किसे कहते हैं, घर को, है ना, विद्या आलय, है ना, यानी विद्या का घर, ठीक है, तो इसलिए आलय। अब देखिए मैंने इसका संधि विच्छेद करके भी आपको बता दिया, राइट। चलिए आगे चलते हैं।
अगला सवाल देखिए लिखा हुआ है, मेघालय की राजधानी का नाम शिलोंग किसकी मुनासबत से रखा गया है? तो शिलालोंग जो है ये आपके एक देवता के नाम पे रखा गया है, ठीक है। आगे लिखा है मेघालय में कौन कौन से कबीले आबाद हैं? तो अभी आपने पढ़ा गारो और खासी कबीले आबाद हैं। अगला सवाल लिखा है मेघालय के ख़ास रस्म रवाज कौन कौन से हैं, अपने ज़बान में लिखना है। तो देखिए ये सवाल जनरली पेपर में नहीं आता है, लेकिन हाँ पॉसिबिलिटी ये है कि फाइव मार्क्स में पूछ भी सकते हैं, ठीक है। तो आप इसे देख लीजिएगा, इसमें कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। अभी मैंने आपको सारी बातें बता दी कि शादी के क्या रिवाज हैं और बाकी क्या रिवाज हैं, वो सब मैंने आपको बता दिए, ठीक है। और इसमें लिखे भी हैं, आप पढ़ लीजिएगा। अगला सवाल देखिए यहाँ पे आपके ज़बान कवायद से है, यानी ये ग्रामर है। तो देखिए क्या लिखना है, लिखा हुआ है इन लफ्ज़ों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। तो आपको उम्मीद करती हूँ भाई आप लोग ट्वेल्थ क्लास में हैं तो जुमलों में इस्तेमाल करना तो आप लोग को आता ही होगा। अगर नहीं आता है तो मैं फिर भी आपको समझा देती हूँ कि जो लफ्ज़ आपको दिया जाता है, जैसे यहाँ लिखा है कदीम और जदीद, ठीक है। तो आपको एक ऐसा सेंटेंस फ्रेम करना है जिसमें कदीम और जदीद ये वर्ड आए, राइट। अब देखिए यहाँ लिखा है मेघालय शहर कदीम और जदीद तहज़ीब का संगम है, ठीक है ना। इसी तरह से रस्म रवाज, शोर गुल, है ना, बच्चे बहुत शोर गुल कर रहे हैं, है ना, मस्ती कर रहे हैं, उधम कर रहे हैं, आवाज़ें कर रहे हैं, नॉइस, है ना। आगे देखिए ख़रीदो फ़रोख्त, त्यौहार के मौके पर खूब ख़रीदो फ़रोख्त होती है, यानी चीज़ें ख़रीदी जाती हैं, बेची जाती हैं, है ना। फलाह और बहबूद, हमारे बड़े जो हैं वो हमारी फलाह और बहबूदी के लिए हमें डांटते हैं, है ना, या हमें समझाते हैं। तो इस तरह से आप बना सकते हैं। आगे देखिए यहाँ लिखा हुआ है, नीचे लिखे हुए जो जुमले हैं उनमें आ, सही लफ्ज़ लगा के उन्हें पूरा करना है, एक तरह से ये फिलअप है, ठीक है। तो आप इसे कर सकते हैं आसानी से। उम्मीद करती हूँ यहाँ तक आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं हुई होगी। अगर कोई कन्फ्यूजन है या आप कुछ पूछना चाहते हैं या आप कुछ ऐसा चाहते हैं कि जो वीडियोज़ अवेलेबल नहीं है सिलेबस से रिगार्डिंग और आपको चाहिए, तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं। इंशाल्लाह कोशिश करूँगी कि मैं आपके जो भी वीडियो आप चाह रहे हैं वो अपलोड कर दूँ, ठीक है। इसके अलावा फिर अगेन मैं आपसे कहूँगी कि अगर आपको वीडियो पसंद आई है, देखिए मैं लास्ट में ही बात बोलती हूँ क्योंकि अगर आपने पूरा पढ़ा और आपको लगता है कि हाँ भाई मैम हमारे लिए मेहनत कर रही हैं और सचमुच मैम का पढ़ाने का तरीका हमें पसंद आ रहा है या ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है किसी भी एंगल से, तो आप लोग इसको लाइक कर दें और कमेंट करके ज़रूर बताया करें कि आपको वीडियो कैसी लगी, है ना। देखिए लाइक करने में या कमेंट करने में आपके जेब से कुछ नहीं जाता, कोई पैसा नहीं लगता, बिल्कुल फ्री होता है ये, है ना। लेकिन हमें एक मोटिवेशन मिलता है कि हाँ भाई अगर हम बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो बच्चे भी उस चीज़ को पसंद कर रहे हैं, वो बच्चों के लिए हेल्पफुल है, राइट। तो उम्मीद करती हूँ ये चीज़ें आप समझ पा रहे होंगे और कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि आपको वीडियो कैसी लगी हो। और इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश करूँगी कि ऐसे ही रोज़ आपको इसी टाइम पे एक वीडियो दी जाए ताकि एग्ज़ाम तक आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए। एक बार आप लोग मुझे सब कमेंट करके बताएंगे कि ट्वेल्थ क्लास का उर्दू का एग्ज़ाम कब है, क्योंकि ये आपकी डेट शीट जो आती है उसमें मेंशन नहीं होता है, ये स्कूल के ऊपर होता है कि वो कब लेंगे, है ना। तो आप लोग सब लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे कि आपका एग्ज़ाम कब है, तो उसी हिसाब से अगर ज़रूरत होगी तो मैं दिन में दो वीडियो भी अपलोड कर दूँगी, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.